अभी हम लोग है कसोल में और अभी हम होटल के रूम से निकलने वाले हैं सिसु के लिए मनाली होते हुए और सोलांग होते हुए हम जाएंगे सिसु क्योंकि वहां पर बर्फ है और मनाली में बर्फ नहीं है तो मनाली वापस में आएंगे और अभी हम यहां से निकल रहे हैं कसोल से निकल रहे हैं और सारी पैकिंग हो चुकी है और अभी टाइम हो रहा है फांच बचकर पचास मिनट सभी लोग तयार है तो चली फ्रेंड्स अब कसोल को करते हैं बाई बाई और आपको मिलते हैं चलो बाई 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 कसोल अब देख सकते हैं कि अभी अंधेरा चाया हुआ है और हमें जल्दी निकलना था तो हम ले अभी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारी मार्केट बंग है क्योंकि अभी सुबह सुबह का टाइम है अगबग छे बज़ रहे हैं और हमारी दूसों अभी जो हमने गाड़ी बुक की है वो आ चुकी है यह देख सकते हैं आप और अब हम लोग निकलते हैं कसोल से सिसू के लिए तो दोस्तों हम लोग निकल चुके हैं यहां कसोल से अपनी गाड़ी में और अब हम जाएंगे भुंतर होते हुए कुलू फिर मनाली और फिर वहां से रोतांग और रोतांग से भी आगे पड़ता है हमारा सिसू तो पहले सिसू जाएंगे उसके बाद में हम वापस आएंगे दोस्तों हम लोग बर्फ देखने के लिए जा रहे हैं सिर्फ क्यूंकि हमने सुना है कि अभी सिसू में बर्फ है और सबसे पहले वहां चलेंगे अकर वहां पर बर्फ नहीं मिलेगी तो वापस हम आएंगे अपने रोतांग में वहां पर एक उसक्रोवाइली है तो वहां पर भी बर्फ हो सकती है तो यह देख लिए फ्रेंड्स हम लोग लगदबग सुबह के छे बज़े निकले हैं और हम लोग की जो गाड़ी थी वह एकदम टाइम से आ चुकी थी और हम लोग उने जल्दी नहायाद होया फिर वहां भूंतर का ब्रिज है तो इसको हम इस तरह से क्रास क्रास करके उधर जाएंगे कुल्लू की तरफ यह दोस्तों भूंतर है और भूंतर से हमें सीधे ही जाना होता है मनाली रोट पर और यह हाईवे है आप देख सकते हैं यहाँ पर बर्फ के पाहार भी दिखने लगे हैं और देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ नजारा आपको इस तरह से देखने को मिलेगा दोस्तों हम लोग पहली पहली बार जा रहे थे तो काफी ज़्यादा एकसाइट थे बर्फ देखने के लिए सो फ्रेंड्स अभी हम लोग आ चुके हैं सोलांग और आप लोग देख सकते हैं यहाँ का नजारा कुछ इस तरह का है और यहाँ पे रोप पे एक है जो उपर ले जाएगा है और वहीं से पहले ग्राइडिंग होती है और आप देख लिए यहाँ पे चारा तरफ बर्फ है और अभी हम लोग और आगे जाएंगे यहाँ पर थोड़ा सा स्टॉप लिए हैं कि देख लिजी अप लोग आप दोस्तों यहाँ पे जो है रोपवे था एक और वहीं आपको रोपवे से ले जाकर उपर से पैरेग्लाइडिंग कराते हैं यहाँ पर दो पॉइंट है पैर से हैं और दूसा ज्यादा करें से हैं यहां पर ट्रैक हम लोग अंदे हो रहा है है कि अब जोता है कि पीधिया है। है दर्ग है यदा बादा बोड़ा है अधर मैं यहां पर सब्लोग और अपने पना सूट पहें दी आया है तो दोस्तों हम लोग तैयार होकर अब जा रहे हैं बर्फ पर और आप लोगों को दिखाते रहेंगे तो बने रहीएगा इस वीडियो में लास्ट तक बिल्कुल और रास्ते से यह हमें बर्फ देखने को मिल जाते हैं दोस्तों यह नजारा काफी ज्यादा हमें अच्छा घ्रा का होता है हो किEl entirety अब की अब्ले की लोग लेज़ाऊ सकते हैं कि कितने विशाल पहाड़ हमारे मारे चार और अब जोस्तों को अ चार टे मा नंब अ मीम्ली हम कुछ इस तरह से बर्फ देखने को मिल जाते हैं जैसे जैसे हम ओपर की और जाते हैं हमें बड़ों निर् है वो है आटल टरन का रेंत तो दोस्तों ये जो टरोन है यानि कि ये शुरंग लगबग दस किलोमीटर के आस्पास की नो से दस किलोमीटर के बीच में ही इसकी लेंद थे आप्र देख सbies हैं कि है यह लिखा लन dinero जो कि पहाड़ों को चीर कर बनाइगी है और भी काफी काम चला है टरण के उपर और यह मनाली झाली से रोतांग के बीच में बहुत सारी टरणल बन रही है जो कि जो आने वाले समय में हम लूगों को काफी अच्छा रास्ता देंगी क्योंकि यहां पे पहाड़ों पे ज़्यादा दिक्कत होती है गारी चलाने में और रास्ता नहीं सही है अभी और जब इन टर्नल का काम पूरा हो जाएगा तब हमारा समय और भी ज़्यादा बचेगा तो आप लोग देख लिए यह कितनी अंदर से खुबसूरत टर्नल दिखती है और इस पे आप ज़्यादा स्पीड से गारी नहीं चला सकते है इसमें कुछ लिमिट होती है गारी चलाने की अभी जब हम लोग गये थे तब 40 की स्पीड से ही जा सकते थे सिर्फ और दोस्तो हम लोग लगबग इसके बाहर निकल चुके हैं और यह इसका उधर का पॉइंट है और जैसे ही हम इसके बाहर निकलेंगे यहाँ से बर्फ जादा आने लगती है और यहाँ पर सेक्यूर्टी भी काफी टाइट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंट्स कितनी ज़्यादा बर्फ है हम लोग दोस्तों वापस में यहाँ पर आएंगे पहले हम जहां जाने वाले हैं पहले वहाँ जाएंगे वहाँ पे देखते हैं बर्फ है या नहीं है अगर नहीं होती है तो वापसी में हम लोग यहीं पी आएंगे क्योंकि यहाँ पे ज्यादा बर्फ है और जो हमने गाड़ी बुक की थी वो सिसू के लिए ही की थी तो पहले शिसू जाएंगे फिर वह वापस में यहां पिरुकेंगे आके और यहां से हम लेफ्ट टर्न करेंगे तो दुस्तू अभी हम लोग आचुके हैं सिसू में और यहां आप लोग देख सकते हैं कि ऑर Hugo और यहीं पहर हम लोग रुकेंगे थोड़ी दिर और वहां भी जाएंगे बरफ के पास, तो चलिए चलते हैं, आपको ले चलते हैं बरफ के पास, तो दोस्तो यह देख लीजिए, नीचे बरफ है, तो दोस्तो हम यहां पर जाएंगे अभी, तो दोस्तो यह देखिए, यहां पर हम थोड़ी देर रुकेंगे, हम लोग आ चुके हैं, अब आरे से एक मतार रुकेंगे, और फिर यहां पर चलेंगे, दूसरे पॉइंट पर, यहां पर देख सकते हैं, जादा बिर्बार नहीं हैं, और भीड़ती थोड़ी भीड़ती और अब चलते हैं किसी दूसरी जगा, और यहां पर आप लोग देख लीजिए, सब लोग यहीं पर हैं, और हम लोगों ने काफी इन्जॉय किया बरफ का, और हमाई चंदन भाई अभी भी लेटे हुए हैं बरफ पर, तो चलिए अब दूसरी जगा चलते हैं कहीं पर, तो यहां पर देख लीजिए, नीचे बरफ की चादर बीची हुई है, जो कि देखने में काफे ज्यादा अच्छा लग रहा था, और सब लोग यहां से निकलने के लिए तयार हैं, तो अभी हम सिसू से वापस आ रहे हैं, जो हमारी अटल टरनल थी, उसका जो एंड था, जहां पर सबसे ज़्यादा बीट थी, बर्फ से सारे पहार ड़के हुए हैं, और यह हैं हमारे भाई आशिस, और वो भाई आ रहे हैं अनुच, और यह हमारे चंदर भाई, चलते हैं और इंज्वाई करते हैं, तो दोस्तों यहां पर देख लीजिए, पानी कितना साफ है, यह प एक नदी का रूप ले लेता है, और आपको यह चार और बर्फी बर्फ देखने को मिलेगी, और यहां पर बहुत सारे लोग इंज्वाई कर रहे हैं अपना-पना, यहां देख लीजिए फ्रेंड्स, यहां पर फोटो सूट हो रहे हैं, जो कबल से यहां पर आते हैं, उनक यहां पर चारो तरफ आपको लोग ही लोग देखने को मिलेंगे, और यह देख लीजिए सीन, यहां पर कितना ज़्यादा खोपसूरत है, और फ्रेंट्स हमने यह टेडी बियर बनाया है, बर्फ से, और इसका भी वीडियो हम एक डालेंगे अपने जीके क्राफ्ट चैनल पर आप उसे जरूर देख लिजिएगा, और आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं यह आपको कैसा लग रहा है, यह भी हमने बनाया है यहीं पर, दोस्तों आप लोग जब भी इस तरह के इस तो पर कुछ भी बनाया है तो आप लोग गलफ का इस्तमाल जरूर करें कि अगर सब्सक्राइब करना नहीं करेंगे तो आपको गौल्ड बर्न हो सकता है, तो यहां पर दोस्तों लोग ने काफी मस्ती कि, यह आप देख सकते हैं कि किस तरह से सभी लोग किसल दाए है वारत पर यहां पर देख सकते हैं यह नीचे से बर्प पिगल रही है बून बून करके प्रेंट्स जो टेड़ी बियर हमने बनाया था वहां पी सेल्फी लेने के लिए बहुत सारे लोग आने लगें तो वो वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा प्रेंट्स यहां पर आप बहुत मस्ती कर ली अब जा रहे हैं यहां से और अभी कुछ खाएंगे पीएंगे चलके कि यहां पर लगभग हमें एक बच चुका है गलते निकलते हमें डेड़ बच जाएगा दोस्तों हम लोगों ने एक दूसरे को उपर बर्फ के गोले कुछ इस तरह से बना बना कर फेके और हम लोगों ने बहुत सारा इंजॉय किया और वह आपको हम ने वीडियो में नहीं दिखाया क्योंकि सारी चीजे वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं होता है और यहां पर आने के बाद वापसी में यहां पर पराइगलाइडिंग हो रही थी तो यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग यहां पर पराइ निकल चुके थे जो कि हम लोगों ने मनाली में बुक किया हुआ था तो अभी हम लोग सिधे जाएंगे मनाली और फिर वहाँ पर स्टेक करेंगे दो दिन दो राते तो आप लोग देख सकते हैं और इन पहाड़ों को हम लोग बहुत ही ज्यादा मिस करेंगे और यहां पर दो और यहां पर देख सकते हैं वो जो रोपवे था यह परेग्लाइंडिंग का ही रोपवे है आपको यहां से उपर की और ले जाएंगे और वहां से आपको परेग्लाइंडिंग कराते हैं आप देख सकते हैं कितना ज्यादा उच्छा है दोस्तों इसे देखने का पूरा जो हम लोगों का एक्सपीरियंस था बिल्कुल डिफरेंट था कि कुई हम लोग पहली ही बार आये थे और जब भी कोई यूपी का लड़का यहां पर आता है तो इसे देखकर आसर चके जरूर रह जाता है क्योंकि हमारे मां कभी ऐसे पहाड हुए ही नहीं है और हम लोग पहली बार आये हैं तो दोस्तों इस व्लॉक सीरीज में बस इतना ही इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा धन्युक्त